यहन दोस्तों सैनिक समाचार में आपका हार्दिक स्वागत है सबसे पहले बात करते हैंड लाइन्स की क्या चार दिन बाद आएगा समान मिलिटरी सर्विस पे के उपर बड़ा फैसला और टोल टेंस छूट के उपर अफसर जेशियो वार्ज की लिएक लेटर पे आया बड़ मिलिटरी सर्विस पे के उपर एक सुनवाई है जो हो नहीं है दोस्तों अभी तक जैसा हम सभी जानते हैं कि यह केस हमारा रेइस्टर्ड है 29 नमबर 2018 से और यह है वाइस ओप एक सर्विसमेन सोसाइटी की तरफ से अभी तक इसके उपर कोई सुनवाई नहीं हुई है और इसी मैने यानि 19 अपरेल को है हम उम्मीद करते हैं आसा करते हैं कि इसके उपर सुनवाई हो और इसके उपर एक अच्छा वर्डेक्ट आए जिसका इंतियार हमारे लाखों पैंसेनर्स और सर्विसमेन कर रहे हैं अगली बड़ी ख़बर की बात करके है एक्जम सेशन और एक अपडेट एप एक लेटर आप देख सकते हो और यह लेटर लिखाया केंद्री सेनिक बोड मिनिस्ट्री ओडेपेंस ने लिखाया और लिखाया अधिशनल डारेक्टर आफ डारेक्टरेट सेनिक कल्यान के लिए कि एक्जम्शन और टोल्टेक्स पोर रेटार्ड ओफि already has been taken off ministry of defense and sector wise यानि ये case already take up था लेकिन क्या किया है not agreed by the ministry of road, transport and highway यानि जो आपका road, transport and highway मनत्रा लेन है ये बिलकुल disagree कर दिया है कि आपका adjunction of toll tax है वो mark adjunction नहीं होगा यानि आपको fast take के जरी है या किसी ने की जरी है आपको toll tax देना हुआ दोस्तों एक और बड़ी खबर की बात करते हैं दोस्तों जिसमें लिखा है कि ECHS लावार थी जो कि आपने देखा होगा हमारे बहुत सारे ECHS जो है उनके लिए एक admission याने hospital में इदबो admit होते तो उनके लिए कितने दिन का अप्रूबल कौन दे सकता है इसकूपर निकला है यह central organization ECHS अज़्वेंट जनरी ब्रांस मिनिस्ट्रों डिफेंस की तरफ से निकला है extension of stay for hospital models उसमें उन्होंने कहा गया है कि यह तो तेरा दिन तक आप तेरा दिन से 30 दिन तक OIC Poly Clinic आपको sanction दे सकता है और stage 2 में 31 से 60 दिन तक का approval डारेक्टर त्वारा गल सकता है और stage 3 में 61 से 120 दिन का approval है आपको MD ECHS दे सकता है यानि इस आप letter quotes में देख सकते हैं और यह वी जो viral हो रहा है यह ECHS लावार्थी हैं इनके लिए सुबदार धन्यवाद दोस्तों आज की खबरों में इतना ही बने रही है हमारे से